बिटकॉइन के प्राइस ने ऊपर जाना शुरू कर दिया है और आज के दिन आप सब लोग शानदार, मजेदार, धमाकेदार होंगे बिकॉज हमने यहाँ पे डीप में बाय किया और अब यहाँ पे बिटकॉइन का प्राइस सारे ऑल्ट कॉइन्स यहाँ पे पंप हो रहे हैं, राइट। और हमने डीप से पहले यहाँ पे जब डंप आया था उससे पहले ही मैंने आपको यहाँ पे बता दिया था कि यहाँ पे एक डंप आने वाला है, थोड़ा सा ध्यान रखना। उसके बाद यहाँ पे डंप आया, डंप के बाद जब डंप हुआ उसी टाइम पे मैं आपके सामने यहाँ पे लाइव था, मैंने आपको सारे ओल्ड कॉइन्स बिटकॉइन के साथ सारे ओल्ड कॉइन्स के यहाँ पे बाई पॉइंट्स बताए थे। एग्जैक्ट वहीं उसकी वीक जो है वहीं तक टच की और वहां पे आपने बाई किया। अभी सब लोग यहाँ पे प्रॉफिट में है, राइट। तो अब हम यहाँ पे बात करने वाले बिटकॉइन का नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है, किस हिसाब से यहाँ पे सारी चीजें हो सकती है। बहुत ज्यादा आज का वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाले, कुछ ओल्ड कॉइन्स के बारे में भी बात करने वाला हूं और एक investment स्ट्रेटेजी जो यहाँ पे बिना टेंशन लिए investment करना चाह करना चाहते हैं उनके लिए भी यहाँ पे एक चीज मेरे पास स्पेशल चीज लेके आया हूं। तो दोस्तों आज का वीडियो पूरा देखिए। हर रोज मैं आपको जो यहाँ पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूं, अगर आपको पसंद आती है डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिए। नए हो it is very important to subscribe to the channel. Hey guys, I am Keyur, you are watching Crypto King YouTube channel. चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आई होप यहाँ पे आप मेरा जो स्क्रीन है क्लियरली देख पा रहे हो, राइट। यहाँ पे जो चार्ट देख रहे हो this is the chart of bitcoin. अब यहाँ पे बिटकॉइन में क्या हो रहा है, वुकालिच रेशियो क्या बता रहा है, सारी चीजों के बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले हमारा टेलीग्राम चैनल है Crypto King Keyur. यहाँ पे आपको पता होगा डंप से पहले मैंने आपको यहाँ पे टेलीग्राम पे बोल दिया था कि यहाँ पे एक डंप आने वाला है, बी केयरफुल, और आपने यहाँ पे ध्यान रखा होगा, आप डंप में नहीं फंसे होंगे, राइट। अगर आपको इस चीज के बारे में पता है definitely you can let me know in the comment section below. Dump से तीन चार दिन पहले वीडियो में भी बताया, टेलीग्राम पे भी बताया, तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करो। यहाँ पे लिंक देख लेना Crypto King Keyur, इसी लिंक को यहाँ पे आपको जो लिंक डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट में मिल जाएगी, वहीं से आप सब्सक्राइब करो। बिकॉज यहाँ पे काफी सारे स्कैमर है, अगर आप डायरेक्टली टेलीग्राम पे जाके सर्च करोगे आपको दो चैनल्स मिलेंगे, एक यहाँ पे स्कैमर का चैनल है, तो यहाँ पे आप थोड़ा सा देख लेना, ये आईडी नोटिस कर लेना, यही आईडी होना चाहिए और कोई आईडी है तो वो स्कैमर है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं काफी सारे टेलीग्राम पे चार्ट अपडेट करता रहता हूँ, जिससे आपको यहाँ पे काफी ज्यादा यूजफुल हो, राइट। कोई भी ट्रेड लेने में आपको यहाँ पे यूजफुल हो, definitely it is very important to subscribe to the Telegram channel. अब यहाँ पे अब आप जो चार्ट देख रहे हो ये बिटकॉइन का चार्ट है, तो बिटकॉइन के चार्ट में हमें क्लियरली अगर हम यहाँ पे नीचे से, मैंने यहाँ पे ऑलरेडी फिबोनाची मैंने आपको सिखाया भी है कि how to draw Fibonacci retracement. तो अगर आप यहाँ पे देखते हो नीचे से लेके ऊपर तक अगर हम यहाँ पे एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करते हैं तो यहाँ पे फिबोनाची का मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल जो होता है एक 0.382 वाला जो आ रहा है अराउंड 43,931 के आसपास। तो अब क्या होगा, देखो फिबोनाची की ये जो लेवल्स है ना, मतलब 0.382, 0.5, 0.
सिक्स वन एट, ये सारे लेवल्स यहाँ पे एक्ट करते हैं as a very important support and very important resistances. तो यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, अभी यहाँ पे यही लेवल फिबोनाची का जो 0.382 वाला लेवल है that is currently acting as a resistance. यहाँ पे आप देख रहे हो कैंडल यहाँ तक आई, बट यहाँ से ऊपर जाने में इसको थोड़ा सा डिफिकल्टी हो रही है, राइट। अब ये चीज आपको समझ में आ गई। अब दूसरी चीज मैं आपको क्या दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ पे बिटकॉइन आप देख सकते हो, बिटकॉइन यहाँ पे एक पैटर्न में मूव कर रहा है। ये पैटर्न आप यहाँ पे अगर मार्क करके दिखा, यहाँ पे देखो, यहाँ से ऊपर गया, नीचे आया, वापस ऊपर गया, वापस नीचे आया, राइट। तो इस पैटर्न को क्या बोलते हैं, फॉलिंग वेज पैटर्न। तो फॉलिंग वेज पैटर्न जनरली देखा जाए तो 70% ऑफ द केसेस में यहाँ पे बुलिश पैटर्न होती है। तो ये चीज हमें देखनी है कि यहाँ पे ये जो पैटर्न है, ये सारे जो रेजिस्टेंसेस है वो ब्रेक, मतलब ये जो ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस है यहाँ से ऊपर ब्रेक करता है या नहीं करता, राइट। तो यहाँ पे एक बार मुझे लगता है कि यहाँ से थोड़ा सा और नीचे आ सकता है और उसके बाद इस पॉइंट पे यहाँ पे वो उसको ब्रेक करे और यहाँ से ये ऊपर जा सकता है। बट let us सी, ये चीज हमें यहाँ पे थोड़ी सी देखनी होगी। और वहां पे ये थोड़ा सा नीचे देखो, मैं एक और चीज यहाँ पे आपको दिखा देता हूं कि आगे जो हमने देखा था कि बिटकॉइन में एक डंप आया था, यहाँ पे मैंने आपको पैटर्न कंपैरिजन करके भी दिखाया था कि ये पैटर्न यहाँ पे वापस एक बार मार्क करता हूं, ठीक है, चीजों को अच्छे से समझना। यहाँ पे ये चीज आपको पता होगी, ये वाली जो पैटर्न है, राइट, एंड ये वाली पैटर्न, इसको हमने यहाँ पे दोनों को कंपेयर किया था। ये रेशियो में आता है थ्री इज टू वन वाले अप्रोक्स रेशियो में आता है। तो मैंने आपको यहाँ पे क्या बोला था कि मैंने आपको यहाँ पे पांच पार्ट्स दिखाए थे, राइट, 1 2 3 4 एंड 5, और फिफ्थ के बाद मैंने बोला था कि यहाँ पे डंप आता है। यहाँ पे भी सेम चीज हमने देखी थी, राइट, 1 2 3 4 एंड 5, और फिफ्थ के बाद हमने यहाँ पे देखा था कि एक डंप आता है, राइट। तो ये चीज आपको पहले से पता है, बट यहाँ पे देखो, यहाँ पे जब इस टाइम पे यहाँ पे जब बहुत बड़ा डंप आया था, जब मई, मई के टाइम पे नाइन्थ एट्थ नाइन्थ मई के टाइम पे यहाँ पे बहुत बड़ा डंप आया, उस टाइम पे आप देख सकते हो क्या हुआ, यहाँ पे बहुत बड़ा डंप तो आ गया, लेकिन फिर pump dump pump dump pump dump, right, इस हिसाब से होता रहा। लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हो ये तीन बार इसने यहाँ पे, यहाँ पे इसने बॉटम को तीन बार टच किया, कहां कहां पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और तीसरी बार यहाँ पे, राइट। तो यहाँ पे अगर यहाँ पे भी आपने लिया होता वो भी सही टाइम था, यहाँ पे भी अगर आपने लिया तो वो भी सही टाइम था, यहाँ पे भी आपने लिया तो वो भी सही टाइम था, राइट। तीनों पॉइंट, चलो तीनों पॉइंट ठीक है, मतलब डॉलर कॉस्ट एवरेज करने के लिए तीनों point, all the three points are good. तो अब यहाँ पे सिमिलर चीज होगी, क्या होगा देखो, अभी यहाँ पे अगर आप करंट ग्राफ कंसीडर करते हो तो करंट ग्राफ में तो क्या हुआ है, अभी सिर्फ यहाँ पे डंप ही आया, तो क्या होगा, पंप आएगा, वापस डंप आएगा, पंप आएगा, वापस डंप आएगा, राइट। ये मुझे लगता है, मैंने यहाँ पे टेलीग्राम चैनल पे ऑलरेडी अपडेट किया है, मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा दिखा देता हूँ। तो अगर आप यहाँ पे टेलीग्राम चैनल को रिगरसली फॉलो कर रहे हो तो आपको पता होगा ये, ये यहाँ पे थ्री इज टू वन को फॉलो कर रहा है। अब थ्री इज टू वन को फॉलो कर रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे जो डंप आया था वो 52% का था, यहाँ पे जो डंप आया वो सिर्फ 17% का है। यहाँ पे जितना टाइम लगा था वो 70 डेज, 70 दिन का टाइम लगा था। तो यहाँ पे हम अप्रोक्स फाइंड आउट कर सकते हैं कि यहाँ पे अराउंड 22-23 दिन का टाइम लगेगा। और अगर आप कंसिडर करते हो कि यहाँ पे जब डंप आया उसके बाद 22-23 दिन अगर आप कंसिडर करते हो तो ट्वेल्थ अक्टूबर के आसपास हमें यहाँ पे एक बहुत बड़ा पंप देखने मिल सकता है, राइट। तो ये चीज का यहाँ पे ध्यान रखना। टेलीग्राम चैनल डेफिनेटली सब्सक्राइब करो, ये सारे चार्ट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं जो मैं यहाँ पे टेलीग्राम पे बताता हूँ, राइट। तो ये चीज आपको सबसे पहले ये सारी चीजों को नोटिस करना, पैटर्न को नोटिस करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। टेक्निकल एनालिसिस क्या होता है, आप पैटर्न को नोटिस करते हो, आप यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस फाइंड करते हो, आप नए नए इंडिकेटर्स को यूज करते हो, जिससे आपको पता चलता है कि यहाँ से प्राइस ऊपर जाएगा या यहाँ से प्राइस नीचे जाएगा, राइट। तो मैंने जैसे आपको यहाँ पे बोला, अगर आप अभी भी यहाँ पे बिटकॉइन में एंट्री लेना चाहते हो थोड़ा सा वेट कर सकते हो। क्यों? बिकॉज यहाँ पे देखो इस पॉइंट पे उसको रेजिस्टेंस मिल रहा है, यहाँ पे रेजिस्टेंस मिलेगा, थोड़ा सा यहाँ पे नीचे आता है, तो आप यहाँ पे 41,000 पे, 40,000 पे और 39,000 पे, इस हिसाब से अगर तीन पॉइंट्स पे एंट्री लेते हो और साथ में बाकी सारे देखिए इथीरियम है, कार्डानो है, बाइनेंस बीएनबी है, एक्सआरपी, सोलाना, ये सारे के जो बाई पॉइंट्स है मैंने आपको यहाँ पे टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया। आप यहाँ पे देख सकते हो टेलीग्राम पे काफी सारे कॉइन्स के चार्ट्स मैंने अपडेट किए एग्जैक्ट बाई पॉइंट पे। अगर आप वहां पे ऑर्डर लगाते हो क्या होगा पता है, वहां तक कैंडल की वीक जाएगी और वहां से वो बाउंस बैक करेगा, राइट। तो अगर आप लेना चाहते हो डेफिनेटली टेलीग्राम पे चार्ट ले सकते हो, राइट। और अगर यहाँ पे टेलीग्राम पे मैंने चार्ट अपडेट नहीं किया तो डेफिनेटली आप आपका जो भी कॉइन है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं उसके बारे में भी यहाँ पे अपडेट कर दूंगा, राइट। और यहाँ पे एक चीज देखो, डोज कॉइन के बारे में तो एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज आ रही है। अगर मैं आपको यहाँ पे ट्विटर पे दिखा दूं, राइट, ट्विटर पे Elon Musk ने आज यहाँ पे ट्वीट किया है जिसका मैंने रीट्वीट भी, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, आप मेरे ट्विटर अकाउंट को यहाँ पे फॉलो कर सकते हो। यहाँ पे देखो Elon Musk डोज को, मैंने Elon Musk को यहाँ पे टैग करके बोला है डोज को भगाओ। यहाँ पे Elon Musk ने जो शिबातोशी नाकामोतो है, जो जो डोज कॉइन के यहाँ पे क्रिएटर है, तो उन्होंने यहाँ पे आप देखिए Robinhood announcing wallets, AMC CEO not only talking about accepting Dogecoin but saying it was the single most interacted with tweet he has ever made. The crypto market finally seeing some green, I gotta say. और यहाँ पे Elon Musk ने क्या बोला है, यहाँ पे आप देख सकते हो, super important for Doge fees to drop to make things like buying movie tickets viable. यहाँ पे इसकी फीस जो है, मैंने आपको आगे भी बोला है कि डोज कॉइन में दो इंपॉर्टेंट चेंजेस आने वाले, एक है फीस को कम करने वाले हैं, दूसरा है इफिशियंसी को बढ़ाने वाले हैं। तो यहाँ पे जब फीस कम हो जाएगी, Elon Musk ऐसा बोल रहे हैं कि डोज कॉइन का यूज करके मूवी टिकट भी बाय की जा सकती है। तो आप समझ सकते हो how much potential Dogecoin holds, right. तो अगर आपको डोज कॉइन में भी इंटरेस्ट है तो मैंने डोज कॉइन के बाय पॉइंट्स भी यहाँ पे टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया है, राइट। तो आप यहाँ पे जाके ले सकते हो। अराउंड यहाँ पे मैं बता देता हूँ, अराउंड 0.20 के आसपास था, तो यहाँ पे आप डोज कॉइन अगर बाय करना चाहो बाय कर सकते हो, राइट। तो ये सारी चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर आप यहाँ पे न्यूज को फॉलो करते हो, टीए को फॉलो करते हो, यहाँ पे कभी भी आप हमेशा यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर पाओगे, राइट। तो राइट स्ट्रेटेजीज को फॉलो करना इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब यहाँ पे एक चीज के बारे में बात करना है, काफी सारे लोग यहाँ पे इतना ज्यादा टाइम नहीं देना चाहते। उनको क्या है कि यहाँ पे जैसे आप फिक्स डिपॉजिट में पैसा रख देते हो, आपको इतना मतलब पैसा लगा दिया, एक साल के बाद आपको रिटर्न मिल जाना चाहिए, राइट। तो यहाँ पे एक ऐसी चीज है जिसके बारे में मैं आपसे बात करना चाहता हूं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, आपको पता होगा Waves exchange, right, Waves coin के बारे में भी पता होगा। तो यहाँ पे जो वेव्स एक्सचेंज है वो एक नई चीज लेके आया। मैं थोड़ा सा यहाँ पे देख रहा था, मैंने देखा कि जो लोग यहाँ पे बिना टेंशन मतलब बिना ट्रेडिंग किए हुए यहाँ पे फिक्स डिपॉजिट के हिसाब से या फिर आप जैसे डालते हो पैसा डालते हो और उस पर आपको इंटरेस्ट मिलता है, राइट। तो यहाँ पे cryptocurrency में उस हिसाब से अगर आप यहाँ पे कमाना चाहते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि लैम्बो इन्वेस्टमेंट करके यहाँ पे वेव्स एक्सचेंज, ये बहुत ज्यादा सेफ है बिकॉज वेव्स एक्सचेंज आपको पता होगा कितनी बड़ी एक्सचेंज है, राइट। तो यहाँ पे क्या है, on up to 63.7% a year. तो यहाँ पे इनका आप देख सकते हो इन्वेस्ट विथ एक्सेप्टेबल risk. तो यहाँ पे किस हिसाब से, मैं थोड़ा सा यहाँ पे पढ़ रहा था, तो किस हिसाब से यहाँ पे काम होता है, इन लोगों ने अपने खुद के यहाँ पे बॉट्स है, राइट। ये बॉट्स एल्गोरिदम्स पे काम करते हैं। जो भी कॉइन पंप होता है वो कॉइन में वो लोग यहाँ पे पैसा लगाते हैं। आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे यूएसडीटी या फिर यूएसडीसी यहाँ पे जो स्टेबल कॉइन्स है वो स्टेबल कॉइन्स यहाँ पे लगा देने हैं। उसके बाद क्या होगा, इनका जो बॉट है, इनका जो एल्गोरिदम है वही आपकी तरफ से अलग-अलग कॉइन्स में यहाँ पे इन्वेस्ट करेगा। जैसे यहाँ पे उसका एल्गोरिदम बताएगा कि ये कॉइन यहाँ से पंप होने वाला है तो पंप होने से पहले यहाँ पे ये इन्वेस्ट कर देगा। उसके बाद जैसे ही पंप हो जाएगा, थोड़ा सा प्रॉफिट हो जाएगा, वो वहां से पैसे निकाल लेगा। ये इसमें आपको कुछ नहीं करना है। ये इनका जो लैम्बो इन्वेस्टमेंट, ये जो वेव्स एक्सचेंज है, इनका जो बॉट है, ये सारी यहाँ पे ट्रेडिंग करता है। तो इस हिसाब से यहाँ पे चीजें काम करती है। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल 5500 लोग यहाँ पे इन्वेस्ट किया हुआ है। और आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं आपको दिखाता हूं, अगर आप फॉर एग्जांपल, मैं आपको सिर्फ बता रहा हूं कि फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे हंड्रेड डॉलर्स लगाते हो, राइट। तो यहाँ पे ये लोग क्या बोल रहे हैं कि as per the previous graphs यहाँ पे क्या देखने मिल रहा है कि ईयरली इनकम आपको यहाँ पे 63.7 डॉलर्स मिलेगी। तो आप आज अगर यहाँ पे हंड्रेड डॉलर्स लगाते हो तो एक साल बाद यहाँ पे प्रीवियस हिस्ट्री को देखते हुए यहाँ पे आपको नेक्स्ट एक साल बाद यहाँ पे 163.7 आपको मिल जाएंगे। यहाँ, यहाँ पे जब आप बैंक्स में फिक्स, फिक्स डिपॉजिट या ये सारी चीजें खुलवाते हो तो यहाँ पे आपको फोर टू फाइव परसेंट का यहाँ पे इंटरेस्ट मिलता है। लेकिन यहाँ पे as per the past data ये लोग बता रहे हैं कि यहाँ पे इनका इंटरेस्ट रेट था 63.7। तो अगर आप यहाँ पे हजार डॉलर डालते हो तो आपको यहाँ पे 637 डॉलर्स का प्रॉफिट होगा। तो इस हिसाब से यहाँ पे आपको सिर्फ पैसा डालना है, एक साल बाद यहाँ पे निकालना है। तो इस हिसाब से ये सारी चीजें यहाँ पे काम करती है। और यहाँ पे इनका गिव अवे भी है, अगर आप यहाँ पे करते हो तो ये कुछ लैम्बोर्गिनी एक बंदे को यहाँ पे लैम्बोर्गिनी गिव अवे करने वाले, तो इसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। अगर ज्यादा डिटेल्स देखनी है तो आप यहाँ पे मोर डिटेल्स में जाके देख सकते हो। बट ये चीज मुझे यहाँ पे अच्छी लगी। काफी सारे लोगों ने क्वेश्चन भी पूछे थे कि सर यहाँ पे बॉट ट्रेडिंग क्या होता है, अगर हमें यहाँ पे बॉट से ट्रेडिंग करना है तो क्या करना चाहिए। तो ये मैं थोड़ा सा research कर रहा था, मुझे एक ये चीज मिली तो मैंने आपको यहाँ पे दिखा दी है, राइट। तो ये यहाँ पे उसके बेनिफिट्स भी काफी सारे आप यहाँ पे देख सकते हो।
Up to 63.7 as per the past data 63.7 तक आपको यहाँ पे बेनिफिट मिल सकता है। फिक्स्ड रिस्क लिमिट, यहाँ पे इनका बॉट इस हिसाब से यहाँ पे डेवलप किया गया है कि आपका जो रिस्क है वो बहुत ज्यादा यहाँ पे कम रहता है। Unique mechanism, transparency of operations, यहाँ पे किस हिसाब से आपका पैसा कहाँ पे जा रहा है सारी चीजें आपको यहाँ पे पता चलेगी। साथ में flexible deposit size and period, जितना आपको यहाँ पे deposit hundred dollars, one thousand dollar, जितना आपको डिपॉजिट करना है आप यहाँ पे कर सकते हो, और जब भी आपको निकालना है उस टाइम पे आप निकाल सकते हो। ऐसा नहीं है कि आपको आज डालना है और एक साल तक रुकना है, राइट। आप एक महीने बाद भी यहाँ पे निकाल सकते हो। और यहाँ पे अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है तो इनका यहाँ पे twenty four by seven customer support भी है। तो अगर आपको यहाँ पे इन्वेस्ट करना, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मैं आपको यहाँ पे लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप यहाँ पे इस हिसाब से कर सकते हो। अगर हंड्रेड डॉलर्स डालते हो, जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया, राइट, अगर आप सिर्फ अभी हंड्रेड डॉलर्स डालते हो तो एक दिन की आपकी यहाँ पे इनकम होगी zero point one seven dollar, एक मंथ की इनकम होगी आपकी five point three dollar, right. अगर आज हजार डॉलर डालते हो तो यहाँ पे एक मंथ के बाद आपके वन थाउजेंड फिफ्टी थ्री हो जाएंगे, राइट। तो इसी हिसाब से ये सारी चीजें काम करती है। आई होप यहाँ पे आपको समझ में आया होगा। और कोई इसके बारे में भी क्वेश्चन है डेफिनेटली आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। बाकी अगर बिटकॉइन के बारे में, कोई भी ओल्ड कॉइन के बारे में, डोज कॉइन के बारे में कोई भी क्वेश्चन है, यहाँ पे मैंने ट्वीट किया है, काफी इंपॉर्टेंट ट्वीट I, it is very important. तो यहाँ पे आप इस चीज को भी देखो, ट्विटर को डेफिनेटली फॉलो करो, साथ में टेलीग्राम चैनल को भी डेफिनेटली फॉलो करो, काफी सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिल जाएगी। और दोस्तों आई होप आज का वीडियो आपको यहाँ पे पसंद आया होगा। और कोई क्वेश्चन है डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर आज का वीडियो यहाँ पे पसंद आया डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए, जिससे मेरा मोटिवेशन आपको पता होगा, आपका एक लाइक मेरे मोटिवेशन को यहाँ पे हंड्रेड एक्स कर देता है। अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब के बाद में आपको बेल आइकन भी मिल जाता है, वो भी प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों इसी के साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Stay safe, stay healthy, thank you, जय हिंद।